इस बुलेटिन के प्रायोजक हैं कामटी मोटर्स CHHINDWARA।
पीजी कॉलेज में चल रहे सदस्यता अभियान को लेकर एनएसयूआई ने इसकी शिकायत राज्यपाल से की है, जिसमें एनएसयूआई के पदाधिकारियों ने कॉलेज प्राचार्य और प्राध्यापकों पर भाजपा के नेताओं के इशारे पर काम करने का आरोप लगाया है। एनएसयूआई पदाधिकारियों का कहना है कि पीजी कॉलेज में भाजपा समर्थित कार्यकर्ताओं द्वारा पोस्टर लगाकर कॉलेज के विद्यार्थियों को भ्रमित किया जा रहा है, जिससे विद्यार्थियों का अध्यापन कार्य प्रभावित हो रहा है। वर्तमान समय में परीक्षाएं शुरू होने वाली हैं, ऐसी स्थिति में पीजी कॉलेज में भाजपा समर्थित पदाधिकारियों द्वारा विद्यार्थियों को पार्टी में शामिल होने, कॉलेज कैंपस के अंदर ही अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें सदस्यता रसीद काटकर विद्यार्थियों से शुल्क भी वसूला जा रहा है। इसे लेकर एनएसयूआई ने राज्यपाल से मामले में उचित कार्रवाई की मांग की है। बाल संरक्षण एवं बाल अपराधों पर नियंत्रण करने हेतु एनएसएस स्वयं सेवकों एवं कार्यक्रम अधिकारियों के लिए 2 दिवसीय ओरिएंटेशन कार्यक्रम का आयोजन डेनियलसन डिग्री कॉलेज में संपन्न हुआ। 2 दिवसीय कार्यशाला का आयोजन youth as champion for child protection विषय पर एनएसएस, यूनिसेफ एवं आवाज संस्था भोपाल के संयुक्त तत्वावधान में हुआ। जिला संगठक प्रोफेसर रविंद्र नाफड़े ने कार्यशाला के दौरान बताया कि छिंदवाड़ा जिले के 11 विकास खंडों के 20 कॉलेजेस के 45 एनएसएस स्वयं सेवकों तथा 25 कार्यक्रम अधिकारियों ने जिला स्तरीय कार्यशाला में सहभागिता की। सिवनी प्राणमोती स्थित टेकड़ी के झुग्गी झोपड़ी वासी आज नगर पालिका निगम पहुंचे, जिन्होंने निगम कमिश्नर के नाम ज्ञापन देकर क्षेत्र में स्थायी बिजली कनेक्शन लगाने के लिए एनओसी जारी करने की मांग की।
8 दिन 15 दिन में टैंकर जाते हैं। रोड की व्यवस्था नहीं है। हम लोग कीचड़ में, हमारी गाड़ियाँ रोड पे, गरीब इंसान ने अगर गाड़ी लिया है तो गाड़ी रोड पे खड़े थे, कोई चाक खोल के ले जाता, कोई ब्रेक खोल के ले जाता। हम लोग को हमारे घर तक जाने के लिए बरसात में बहुत परेशानी होती है।
घुरला बाबा तेगड़ी में हम निवास करते हैं हम सभी लोग, और पिछले 10 साल से रह रहे हैं सभी लोग। और 10 साल से हम लोग पिछले 2 साल से नगर निगम के चक्कर काट रहे हैं और यहाँ पर जितने बार भी आते हैं ना साहब मिलते हैं ना कोई भी हमको साहब नहीं मिलता है, बस बोल देते हैं जाओ तुम्हारा काम हो जाए। तो हम चाहते हैं कि हमारी बिजली की समस्या जल्द से जल्द सॉल्व हो, नहीं तो हम धरना प्रदर्शन करेंगे, रोड शो करेंगे, रोड में बैठ जाएंगे हम।
कांग्रेस कार्यालय में आज सब्जी मंडी गुरैया के व्यापारी पहुंचे, जिन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री और विधायक कमलनाथ के निज सचिव संजय श्रीवास्तव को पूर्व मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन देकर अपनी समस्याएं बताईं। व्यापारियों का कहना है कि पिछले 40 सालों से मंडी परिसर में उनकी दुकानें संचालित हैं, लेकिन नई जगह आवंटित होने पर व्यापारियों को दुकान नहीं दी जा रही है, जिसके चलते उनके सामने रोजी रोटी की समस्या खड़ी हो गई है।
40 वर्षों से हम गुरैया सब्जी मंडी में व्यापार कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो व्यापार कर रहे हैं उनको दुकान नहीं मिली है और बाहरी लोगों ने लेकर और खरीदी करके वो दुकान बेच रहे हैं। वो 4 लाख की चीज़ है और वो बेच रहे हैं 15 लाख 20 लाख में। और सर ये आखिरी मौका है सर, हम लोग अगर यहाँ से हटाएंगे तो हम कहाँ जाएंगे? अतिक्रमण की धमकी देते हैं सर, नोटिस देते हैं बार बार।
नागद्वार चौक गुलाबरा स्थित शिव मंदिर में प्रतिवर्ष मंदिर की स्थापना के अवसर पर 7 दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, जिसमें विभिन्न आयोजन मंदिर समिति द्वारा किए जाते हैं। 23 जनवरी से 30 जनवरी तक मंदिर परिसर में विविध कार्यक्रम आयोजित किए गए, जिसके बाद आखिरी दिन हवन, पूजन और भंडारे के साथ कार्यक्रम का समापन हुआ।
दिल्ली की मशहूर डॉक्टर अब छिंदवाड़ा में। दिल्ली एम्स एवं सफदरजंग हॉस्पिटल की सुप्रसिद्ध डॉक्टर जसप्रीत गोगिया की सेवा अब छिंदवाड़ा के डॉक्टर गोगिया चिल्ड्रन क्लिनिक में। क्लिनिक में आप पाएंगे ओपीडी, आईपीडी, एनआईसीयू सुविधाएं, नवजात शिशु और बच्चों से संबंधित सभी बीमारियों का सटीक इलाज, बच्चों के दमा और एलर्जी बीमारियों की विशेषज्ञ doctor Jaspreet Gogia. Doctor Gogia children clinic, Satkar Chowk, Parasia road, Chhindwara. Mobile number 9993585588, 8827420004।
अब आपको अपनी आंखों की जांच के लिए बड़े शहरों की ओर रुख करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपके अपने छिंदवाड़ा शहर में अत्याधुनिक मशीनों से लैस आनंद नेत्रालय अपनी सेवाएं दे रहा है। आनंद नेत्रालय में आंख से संबंधित हर बीमारी का होगा इलाज, मोतियाबिंद का ऑपरेशन, लेसिक सर्जरी, डायबिटीज के कारण आंखों में आने वाली बीमारियों का इलाज, ग्लूकोमा यानी कांच बिंदु से संबंधित इलाज, रेटिना का इलाज, फेको पद्धति द्वारा आंखों के ऑपरेशन, बच्चों में आंखों से संबंधित समस्याओं का निदान, नागपुर और वर्धा के विशेषज्ञ डॉक्टरों द्वारा मोतियाबिंद का operation. Anand Netralaya, Patni petrol pump के पास, छिंदवाड़ा।
छोटा तालाब स्थित बड़केश्वर शिव धाम मंदिर में बीती शाम मंदिर समिति द्वारा विशाल भंडारे का आयोजन किया गया। समिति के सदस्यों ने बताया कि पिछले एक साल से मंदिर समिति द्वारा प्रतिवर्ष स्थापना दिवस के अवसर पर भंडारा आयोजित किया जाता है, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने पहुंचकर प्रसाद ग्रहण किया।
मंदिर समिति के द्वारा आज प्रथम वर्षगांठ मनाई गई और सभी को भोजन प्रसाद और भंडारे की यहाँ व्यवस्था की गई है।
सकल जैन समाज तीर्थंकर महावीर भगवान का 2550वां निर्वाण महोत्सव वर्ष मनाकर विविध अनुष्ठानों के माध्यम से जिन शासन की मंगल प्रभावना कर रहा है। आज गोलगंज स्थित श्री आदिनाथ दिगंबर जिनालय में श्री रत्नत्रय विधान का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में जैन बंधुओं ने रत्नत्रय अर्थात सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान एवं सम्यक चरित्र की पूजन कर दिगंबर महामुनि राजों का गुणगान कर जिन शासन की मंगल प्रभावना की।
शासन नायक महावीर भगवान की, आदिनाथ भगवान की, 24 तीर्थंकर भगवान की, 3 कम 9 करोड़ दिगंबर महामुनि राजों की।
कुंडीपुरा थाने की धर्मटेकड़ी चौकी अंतर्गत ग्राम लहगड़ुआ में उधारी के पैसे वापस करने को लेकर सास और दामाद के बीच विवाद हो गया। इस विवाद में भांजा दामाद ने अपनी बुजुर्ग सास के साथ जमकर मारपीट की। गंभीर हालत में सास को उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका उपचार चल रहा है। पीड़िता की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी भांजा दामाद के खिलाफ मारपीट और जान से मारने की धमकी देने की धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है। घटना के संबंध में चौकी प्रभारी अविनाश पारधी ने बताया कि देहात थाना क्षेत्र के गुरैया छापर निवासी मैना पति स्वर्गीय सुमरलाल मांडेकर उम्र 60 वर्ष ने पिछले दिनों लहगड़ुआ निवासी भांजा दामाद कैलाश पिता लाल सिंह बघेल को पति के रिटायरमेंट होने के बाद जरूरत पड़ने पर 8 लाख रुपए उधार स्वरूप दिए थे। रुपये मांगने पर दामाद ने सास के साथ मारपीट की।
मैंने बोली 8 लाख पैसे दे मेरे, तो बोले मेरे पास अभी पैसे नहीं है, मेरे हाथ बंधे हैं बोले।
हम्म।
तो मैंने बोली तुमने 3 महीना कह के लिए थे, ये 6 साल हो रहे हैं, मैं कितना मानूंगी।
हम्म। हम्म।
मैंने बोली एक तो वैसे मैं राड़ राड़ी हूँ। मैंने बोली तो वो मैंने बोली मैं बोले रुको आज, बोले मैंने कहा नहीं रुक रही, मैं जा रही हूँ। तो बोले मैं गाड़ी छोड़ रही हूँ। बोले उसने गाड़ी चलाया मेरे को और पैर पकड़ के उसी ने गिराया और मारा पीटा भी उसी ने,
हम्म।
किसने?
कैलाश ने, कैलाश बघेल,
पूरा नाम क्या उसका?
क्या लगता है आपको?
भांजा जमान लगता है वो।